रण अब प्रचंड है, बल है बलवान है, क्रांति का संकल्प है, विकास में विश्वास है, नीतियों की राजनीति है, विचारों पर प्रहार है, वर्तमान है, इतिहास है, विपक्ष की हुंकार है, वादों पर विवाद है, चुनौतियों का अंबार है, राष्ट्र की है ये पुकार, अब की बार किसकी सरकार?
नमस्कार दोस्तों, Livejanadesh में आपका स्वागत है। मैं देवेंद्र चौहान। चुनावी रण तैयार है और चुनाव पहले चरण का पश्चिम उत्तर प्रदेश में चला हुआ है और साफ तौर पर हम भी, हमारे भी यात्रा लगातार जारी है। लोगों तक पहुंच रहे हैं, गांव-गांव, गली-गली घूम रहे हैं और लोगों की राय जान रहे हैं कि वोट की चोट आखिर वो किसे देंगे। साफ तौर पर क्या उनके मुद्दे हैं, क्या बागपत में कितने काम हुए हैं और क्या स्थिति है बागपत की। इसलिए हम बागपत के विधानसभा क्षेत्र में घूम रहे हैं और गांव-गांव, गली-गली घूम रहे हैं और लोगों से बात करें कि आखिर अब की बार भी क्या वो बीजेपी को सप-, सपोर्ट करेंगे या फिर गठबंधन मजबूत करेंगे। आइए हमारे साथ, हम चल रहे हैं अभी गांव के और आ जाओ भैया। चाचा एक मिनट बंद करो। गन्ने ला रहे हो खेत से, काम कर रहे हो? अब की बार बागपत विधानसभा में क्या लग रहा है, किसकी सीट आएगी?
मैं <coughs> योगी नाथ की आओगी।
अच्छा, ऐसा क्या योगी जी ने क्या करा या क्या?
योगी जी की। योगी जी ने गुंडागर्दी हटा दी और सबका विकास,
हम्म, हम्म,
सबका विकास करा, सभी मनुष्य का, जाति का, कि कोई जात पात नहीं, सबका साथ सबका विकास।
अच्छा, हाँ, ठीक है। यहाँ से प्रत्याशी कौन है?
योगेश धामा जी।
जीते सीट निकाल रहे हैं।
हाँ।
अभी हम पहुंचे हैं हरचंदपुर गांव में, जहां साफ तौर पर हमें कुछ लोग बैठे हुए मिले हैं। ये ताश खेल रहे हैं, यानी ताशों की चौपाल पर हम पहुंचे हैं और कुछ लोग हमें देखकर भी रुके। तो इनसे पूछेंगे, बुजुर्ग लोग हैं, कि अब की बार क्या इनका रुझान है और क्या विकास की बात है या इनकी क्या स-, इन्होंने क्या अब की बार अच्छा देखा है क्या नहीं। इधर, इधर सबसे पहले इधर ही खड़े हैं लोग, इनसे पूछेंगे। जी ये बताओ, अब की, अब की बार क्या मूड है?
मूड ये हमारे यहाँ तो इंसान को वोट मिलती है।
हम्म,
योगेश धामा ने काम किया क्षेत्र में, इसलिए यहाँ सब वोट योगेश धामा की है, यानी बीजेपी की।
अच्छा, अच्छा,
मोदी ने काम अच्छा किया है, राशन दे रहे हैं, मकान दे रहे हैं, बहुत उसे सिलेंडर फ्री दिए हैं, और तो वोट उन्हीं की है।
हाँ, हम्म, हाँ, तो यानी बीजेपी से खुश हो?
बहुत खुश हैं।
कौन बिरादरी है यहाँ ज्यादातर?
यहाँ मोहम्मडन और चमार
अच्छा, सभी लोग लगभग।
सभी हो।
हाँ बस दो ही जाती हैं, दो ही जाती है।
अच्छा, क्या कहोगे बाबा, क्या कितना काम हुआ?
काम बहुत बढ़िया हो रहा जी, यहाँ राशन मिल रहा सही टाइम पे, सब काम ठीक हो रहा।
हम्म, अच्छा,
हाँ।
जितना कुछ बीजेपी ने किया कोई सी सरकार ने इतना नहीं किया।
अच्छा,
हम बीजेपी से बहुत खुश हैं और योगेश धामा जी से भी हम बहुत खुश हैं। योगेश धामा को ही वोट देंगे, सपोर्ट करेंगे।
क्या कहोगे?
हाँ जी बिल्कुल धामा की है यहाँ तो वोट सब धामा को देंगे।
अच्छा तो यानी इस गांव में हरचंदपुर में धामा की वोट बताई जा रही है। चाचा कितना काम हुआ, कितना मानते हो इस सरकार में?
सरकार में भाई हमारे सरकार ने तो करा नहीं कुछ भी। हमारा करा योगेश धामा ने जो कुछ भी करा भाई योगेश धामा की वोट है और किसी को नहीं देगा हम।
अच्छा योगेश धामा तो बीजेपी के ही है ना?
हाँ बीजेपी के है भाई।
अच्छा तो उन्हें
हाँ का हाँ इतना काम इतना करा इतना कोई सरकार ने करा नहीं लोगों।
अच्छा किसान निधि और मजदूर मनरेगा जितने भी तमाम जो किसान और मजदूर मजदूरों की जो हैं जो योजनाएं हैं वो सब मिली यहाँ?
भाई किसानों मजदूर की योजना तो सारी मिली।
हम्म
बाकी
सभी मिली है जी।
आप क्या
हाँ जी योगेश धामा की तरफ है जी हम और किसान योजना भी दे रहा है किसी ये जो राशन।
राशन भी मिल रहा है दो दो हज़ार रुपये महीने के भी मिल रहे हैं। ये जो किसानों के दे रहे हैं अनाज के और ठीक ठाक काम बढ़िया हो रहा है।
अच्छा तो आप आपके हिसाब से बीजेपी को वोट दोगे?
हाँ जी।
हाँ
हैं?
हाँ जी।
बोलो बताओ।
हाँ जी बीजेपी
तो साफ तौर पर यहाँ जो लोग हैं काफ़ी संख्या में यहाँ लोग हैं, इन्होंने साफ तौर पर योगेश धामा को बताया कि तमाम योगेश धामा ने विधायक ने यहाँ पर पाँच साल बढ़िया काम किया है।
हाँ बीजेपी।
बहुत बढ़िया काम करा दी।
हैं जी?
आज बहुत बढ़िया काम करा योगेश धामा ने यहाँ।
अच्छा अच्छा वो कभी तुमने जैसे वो कहते हैं कुछ नेता ऐसे हों वोट मांग के और नेता बन के चले जाते हैं, क्या योगेश धामा भी आते हैं नहीं आते हैं?
हाँ पूरे क्षेत्र में। नहीं आवे योगेश धामा पूछण आवे जी।
अच्छा है जी आते रहे, यानी जनता के बीच लगातार वो बने रहे हैं पाँच साल है।
हाँ जब भी यहाँ को आवे रोज आते रहे तो। हाँ। हाँ हाँ बने रहे जी।
अच्छा
पाँच साल तक बने रहे हुए।
अब भी बने रहे हैं तो अब भी आवे।
अब भी आते हैं।
काम करा इस क्षेत्र में बढ़िया काम करा उन्होंने।
हाँ अब भी आते हैं अब भी आवे।
अच्छा
इस क्षेत्र में बहुत बढ़िया काम करा योगेश धामा ने।
तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं ये हरचंदपुर गांव है और इस गांव में योगेश धामा का साफ तौर पर अगर देखने वाली बात है तो परचम लहरा रहा है। आइए चलते हैं अगले गांव की तरफ और दिखाएंगे वहां के लोगों का रुझान। चुनावी यात्रा हमारी लगातार जारी है और हम पहुंचे हैं सुनहरा गांव में। रास्ते में हरचंदपुर गांव पड़ा था, वहां भी लोगों की राय जानी और हम पहुंचे हैं सुनहरा में। और साफ तौर पर यहाँ कुछ लोग बैठे हैं और हुक्के पर चर्चा देखी जा रही है, क्योंकि हुक्के और चाय की चर्चा लगातार जो चुनावी है मुद्दे हैं उन पर बैठ कर बात करते हैं कि अब की बार किसकी सरकार बनेगी और लोग ये आपस में ही चर्चा करते हैं और गांव समाज एक बड़ी अहम भूमिका रखता है। जिस तरीके से जो ये विधानसभा जो चुनाव चला हुआ है 2000। बाबा नमस्कार, क्या स्थिति है आपके गांव की, क्या समझते हो अब की बार कि, किसकी सरकार बनेगी?
नमस्कार जी। हमारे गांव की स्थिति है जी, जो काम भाजपा सरकार कर रही है उस सबसे बढ़िया पसंद है। हमारे योगी जी ने जो काम किया है या हमारा जो विधायक जी हैं, विधायक जी के काम हमारे क्षेत्र में इतने हो गए अब किसी ने नहीं करे आज तक।
अच्छा
हाँ जी, परंतु पहली सरकार जो थी वह गुंडागर्दी की थी, वहाँ से भ्रष्टता लूटपाट थी, सब कुछ अडंगा। अब वह सरकार नहीं है, अब सरकार है योगी की और मोदी की।
अच्छा साफ तौर पर बाबा ने अपने विचार रखे। क्या स्थिति थी आपके गांव में अगर देखी जाए पहले या अब की कि, क्या किसको समझते हैं?
अब तो पहले तो अखिलेश के राज में तो ना तो बिजली आवे थी, दो घंटे बिजली आवे थी और शाम को जो शाम को वो था बिल्कुल चोरी डकैती का ज़्यादा वो था लूटपाट का।
अच्छा
मेहमान भी आए थे शाम को आने भी बंद हो गए थे डरे थे सब।
अच्छा।
हम्म।
तो आपका कहना का मतलब बीजेपी सरकार आने से यहाँ लाभ मिला है।
बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
बाबा नमस्कार, ठीक हो?
नमस्कार। हाँ जी ठीक है।
बहुत सरकारें देखी,
हाँ जी बहुत देखी।
आज की क्या स्थिति है? पहले पहले में और अब में क्या अंतर है?
आज की स्थिति पहले में में बहुत अंतर है जी, क्योंकि जब अखिलेश की सरकार थी गुंडागर्दी बहुत थी, हम खेत में पानी चलाने जाते।
हम्म, हम्म, हम्म। माया माया की भी सरकार आई।
हाँ माँ की सरकार भी आई और अखिलेश की सरकार भी आई, कांग्रेस की सरकार भी आई मेरे ज़माने में।
हाँ, हम्म,
सबसे बेहतर यह सरकार है।
अच्छा,
हाँ इसमें कोई गुंडागर्दी नहीं है।
पाँच काम बताओ इस सरकार ने अच्छे करे हों।
हाँ हमारे यहाँ हाईवे बनाया हाईवे बनाया, एक यो देहरादून हाईवे इंटरनेशनल यो यो बनाया और हमारे विधायक ने हमारे गाँव में पाँच सड़क दी, सुनहरा गाँव में पाँच सड़क दी, नहर की पटड़ी, बिजली घर, बड़ा पक, पक्का रास्ता, काली सड़क और और ये खेक हमारे यहाँ से मुर्गी फार्म से और जो खेकड़ा गया जिस पर काम चला और है, जो हमारे अंडर पास में हमारा गाँव ब्लॉक हो रहा था, हमारे गाँव की इतनी बड़ी सुविधा दी, इससे बड़ी सुविधा और हमें क्या हो सके।
हम्म, हाँ, हम्म, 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 अच्छा,
और हमारा विधायक इतना बढ़िया है, इतना बढ़िया है, हमें आज तक ऐसा विधायक नहीं मिला और ना मिलने की उम्मीद।
हम्म। बाबा ने बताया पाँच जो काम हैं उन्होंने गिनवा दिए हमें जो सरकार के द्वारा किए गए हैं, बीजेपी विधायक के द्वारा किए गए। ये बताओ पाँच कोई ऐसे काम आपकी निगाह में जो अभी ना हुए हों।
भाई यहाँ तो देखो शिक्षा क्षेत्र में भी इन्होंने बहुत अच्छा काम किया भाजपा सरकार ने।
हम्म,
इससे पहले यहाँ शिक्षा बिल्कुल बेहतर ख़राब थी, बिल्कुल स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब थी।
हम्म, हम्म,
सरकारी स्कूलों में दो बच्चे नहीं जाते थे। अब इन्होंने बहुत अच्छा सुधार किया स्कूल में, अब वहाँ कम से कम पचास सौ बच्चे जा रहे हैं।
हम्म,
राम राज कर रखा इन्होंने, कोई खेत में जाओ, हम कहीं लौट जाओ, कहीं बैठ जाओ, कोई हमें टोकने वाला नहीं। पहले हम डरते थे ट्वेल्व पे बिजली पे जाते हुए भी, कोई हम सांझ को घर आएंगे नहीं आएंगे। हमारी घरवाली ये सोचती थी वो पानी पे गया हो या खेत में पानी चला रहा है, पता ना घर आएगा नहीं आएगा।
हम्म,
हमारी इंतजार होती थी घर में।
हम्म।
आज हमारी कोई इंतजार नहीं होती भाजपा सरकार में कि हम बड़े सुरक्षित हैं और बड़े अच्छे तरीके से रह रहे हैं हमारे ज़िले में।
आप आ, आपके जो गांव है ये लगा लो बागपत शहर के से काफ़ी थोड़ा दूर है और बिल्कुल देहात क्षेत्र है। यहाँ जो विधायक सांसद कभी वोट मांगने आते हैं या आपके दुख सुख का कितना मानते हैं?
भाई हमारे जो योगेश धामा जी हैं वो हमारी इंसानियत मतलब इतनी अच्छी है उनकी रूपरेखा हमारे यहाँ क्षेत्र में। हमारी भैंस भी मर जाती है तो जब भी हमारे दुख तकलीफ में शरीक होते हैं, हमारे विकास की तरफ जो भी हमारा दिक्कत आती है गांव के अंदर, उसका पूरा सुनवाई करके पूरा विकास की तरफ हम उनका फोकस रहता है हमेशा।
साफ तौर पर जिस तरीके से बताया कि सुकून से ये आज खेतों में जाते हैं और अपना जो कृषि का कार्य है वो लगातार करते हैं। बाबा ये बताइए कि, कि यहाँ ज़्यादा जो लोग हैं वो किसान ही होंगे शायद गांव में?
किसान है किसान।
किसान ही है।
हाँ जी।
क्या स्थिति मानते हैं कि पहले की क्या स्थिति रही है और अब की क्या स्थिति है और अब की बार किसकी सरकार बनने जा रही है?
सरकार तो बनेगी योगी की जी।
जी।
और स्थिति इन्हीं की ठीक है और पहली सरकार तो सब भाई, मेरे भाइयों ने बता ही दिया।
हम्म,
भुगत भोगी भी हैं और देख भी लिया।
हम्म, हम्म,
और सांसद ये हमारे विधायक जी है जो है, हर आदमी तो हर बिरादरी थे इतने मिले जुले हुए हैं अकादमी इन पे फिदा है।
अच्छा।
हाँ इनके अलग वोट नहीं देगा।
जैसे कि कुछ जै, जैसे कि ये बताओ जो विपक्ष है जो गठबंधन है वो कह रहा है कि अब की बार उत्तर प्रदेश में उनकी सरकार बनने जा रही है और हमारे मुद्दे जो हैं बीजेपी सरकार ने लोगों को दुखी करा है, किसान परेशान करे हैं और जो किसान आंदोलन है उसको भी कह रहे हैं कि ये इनकी चाल थी।
ये झूठ है, किसी की कोई चाल नहीं थी। किसान अपने आप एक दूसरे के बहकावे में वहाँ पहुँच गए थे और जो है उन्हें समझ आ गई कुछ सर, मोदी जी ने बात मान ली और फिर एक ही जुट हो गए सब मिल के हम।
अच्छा।
हाँ।
तो किसानों को क्या सम्मान निधि कोई ऐसा है गांव में किसी को?
सम्मान निधि सबको मिल रही है जी टाइम पे राशन सबको मिल रहा है सब बिरादरी को एक समान चीज़ दे रही है ये सरकार।
अच्छा।
हाँ।
तो लगभग सब लोग संतुष्ट हैं आपके गांव में। कि, क्या मानते हैं आपको किसकी सरकार बनेगी?
ये योगी की।
किसकी मानते हैं?
योगी की।
तो मेरे हिसाब से लगभग आपकी।
योगी की।
आप विकलांग हैं और आपको जैसे किसी तरीके की सरकार की कोई योजना मिल रही है?
मिल रही है जी मिल रही है सब मिल रही है।
हैं? अच्छा।
धामा जी मच्छर बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं जी सड़क का भी वैसा भी सब कुछ काम कर रहे हैं धामा जी।
अच्छा बाबा क्या कहोगे?
प्रशासन शासन दोनों अच्छे हैं अब तो फ़िलहाल।
अच्छा फिलहाल सुकून मान रहे हैं। तो ये युवा भी हैं भैया, क्या स्थिति मानते हैं?
कोई डर भय नहीं कोई चोरी नहीं।
भाई बढ़िया स्थिति योगेश धामा की।
अच्छा।
हम्म।
योगेश धामा।
योगेश धामा।
तो हरचंदपुर गांव में आए थे और काफ़ी लोगों से बात करी और गांव के जिम्मेदार लोग हैं। साफ तौर पर उन्होंने योगेश धामा की बात सुनहरा गांव में है और जिम्मेदार लोग हैं सभी की और सबने अपनी राय धरी, क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी सरकार ने कार्य किए हैं, यानी साफ तौर पर जो वोट की बात करें कि अब की बार भी 2022 का जो चुनाव है वो देखा जा रहा है कि बीजेपी की तरफ रुझान बन रहा है, जो बाबा हैं उनकी सरकार बनने जा रही है। प्रधान जी कितना सही मान रहे हैं कि जो सरकार दोबारा बनने जा रही है या क्या कहोगे इस पर?
बहुत ही बढ़िया है जी, बहुत ही अच्छी सरकार है, बहुत ही विकास करे और विकास पे चली रही बातचीत, सभी अच्छा काम हो रहा गाँव में और आप वो सब बता ही रहे भाई काम कार्य तो उनका अच्छे कार्य है सब सिस्टम।
अच्छा, यहाँ सबसे ज़्यादा बिरादरी कौन रहे?
जाट है जी।
अच्छा, जाटों का तो नेता ये जयंत चौधरी बताया जा रहा है कि जाट, जाटों का अकेला डाठड़ा है, इस पर क्या कहोगे?
नहीं ना ना ऐसा कुछ नहीं जी, सभी तरह के लोग हैं, कोई किसी के पसंद करे कोई किसी करे, बाकी हम तो ये कहें कि जो विकास करा काम करा क्षेत्र में अपने जनपद में उसी को जो विकास करा उसे तो वोट देनी चाहिए।
हम्म। यानी
या नेता बनने से कुछ हो जाएगा, सीधा नेता बड़ा मान लो विकास कुछ हो ना और फ़ायदा कुछ नहीं उस चीज़ का।
तो साफ तौर पर इन्होंने भी बताया कि जो विकास के मुद्दे को लेकर ये वोट कर रहे हैं, बिरादरी जाट है और जाटों के नेता जयंत चौधरी को कहा जाता है जो फिलहाल में है, लेकिन उसको नहीं ये तवज्जो दे रहे क्योंकि यहाँ जो विधायक है वो भी जाट हैं, लेकिन जाट का इसका बिरादरी का कोई इफेक्ट नहीं, लेकिन काम और विकास की बात देखने को मिली जो लोगों ने साफ तौर पर बताया। चलते हैं अगले गांव की तरफ और दिखाएंगे जिस तरीके से हमारी चुनावी यात्रा चल रही है, लोगों के रुझान, लोगों की बात, और बने रहिए हमारे साथ।